मैं Dr Arati Dave Lalchandani हूँ और हमेशा की तरह आपके लिए बहुत ज़रूरी बातें लाई हूँ जिससे आपकी क्वांटिटी ऑफ लाइफ और क्वालिटी ऑफ लाइफ एनहांस होगी। आम तौर पे हम जो भी खाना खाते हैं उसमें 80% विष होता है और 20% ही औषधि होता है। भोजन ऐसा करिए जो औषधि का काम करे। खाए बिना तो कोई नहीं रह सकता, पर इसका मतलब नहीं है कि हम बिना सोचे समझे जो भी सामने आया वो स्वाद के बेसिस पे खाली टेस्ट उसका भाप कर और हम उसको खाएं। हमें उसको देखना चाहिए कि क्या वो हमें नुकसान तो नहीं करेगा, क्योंकि बहुत सारे कॉमन फूड्स हैं हम वो खाते हैं और वो हमें नुकसान करता है। आप किसी के यहाँ जाते हैं या कहीं पे आपको बहुत भूख लगी तो आपके आसपास जो कुछ भी मिले, या आप अपने गेस्ट के सामने या किसी के गेस्ट आप हैं तो आपके सामने वो आमतौर पे तरह तरह के बिस्किट, नमकीन, कोई कोल्ड ड्रिंक या कोई और पेय, कोई readymade food, food fast food, विदेशी फूड्स जैसे बर्गर है, पिज़्ज़ा है, इस तरह की चीज़ें आपके सामने रखी जाएंगी। और भी जैसे इवन ब्रेड है, बन है, तरह तरह के बेकिंग कन्फेक्शनरी के फूड्स हैं, ये सब रखे जाते हैं। तो जो या तो पहले से तैयार हैं, पैकेज्ड हैं, या आ, कुछ रॉ मटेरियल्स उसके बाहर से आते हैं, कहीं और से आते हैं और उसका एक रेडीमेड फॉर्म रहता है जो सिर्फ आपको हीट करके, गर्म करके दे दिया जाता है, परस दिया जाता है। इसमें तरह तरह के जहर होते हैं। तो आज मैं जिस जहर के बारे में बताऊंगी, Trans Fat. आपके हर खाने में ज़्यादातर 80-90% आपके फूड में Trans Fat होता है। Trans Fat क्या होता है? ये फैटी एसिड्स के दो फॉर्म होते हैं, उसका एक ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन, एक सिस कॉन्फ़िगरेशन। तो ये जो फैटी एसिड्स होते हैं, जो ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, वो बहुत नुकसान करते हैं। सिस वाले आपको नुकसान नहीं करते। और ट्रांस फैटी एसिड्स तब बनते हैं जब उसी तेल में आप वो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, तेल है लिक्विड फॉर्म में जो जमता नहीं है, वो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होता है। कॉमन पहचान यही है। जो जमे हुए होते हैं वो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं।
जो हाइड्रोजनेट करके जमे हुए तेल, मार्जरीन और डालडा इस तरह का बनाया जाता है या पाम ऑयल है, वो बहुत नुकसान करते हैं। जो तेल लिक्विड है एट रूम टेम्परेचर, इवन देसी घी बहुत जमा हुआ नहीं होता, असली देसी घी वो भी सॉफ्ट फॉर्म होता है, वो आपको फ़ायदा करते हैं। उनमें आपको एसेंशियल फैटी एसिड्स भी मिलता है, उनसे आपका एच डी एल कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है और ये बॉडी के मेटाबॉलिज्म एनर्जी देने के लिए, इवन ब्रेन में के मेटाबॉलिज्म के लिए, कैंसर्स प्रिवेंट करने के लिए, आपको हेल्थ और एनर्जी देने के लिए, कैलोरीज में कन्वर्ट होने के लिए, इवन डायबिटीज़ के मरीजों के लिए ज़रूरी होता है फैट्स। पर फैट्स कौन सा खाएं? फ्रेश फैट खाएं, रीयूज़ करना ख़राब होता है। बार बार उसी तेल में कोई चीज़ डिप हो, जैसे आप बर्गर की दुकान में जाते हैं, वो बार बार वो जो पैटीज़ या जो बर्गर की फिलिंग होती है, रेडीमेड कटलेट्स होते हैं, उसको बार बार वो तेल में डिप करके निकाल के आपको देते हैं और वो तेल उनका चलता रहता है। उसमें Trans Fats बनते हैं जिसमें कि बहुत हार्मफुल केमिकल्स भी बनते हैं, बहुत सारे तरह के एसिड्स, अल्केनाल्स और एपॉक्सी एसिड्स और फिनॉल और फिनाइल एल्कनीन वगैरह, तो ऐसे चीज़ बनते हैं केमिकल्स जो आपको बहुत नुकसान करते हैं। और खाली Heart Diseases ही नहीं, Heart Diseases तो आपका कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज करता है, हार्ट डिजीज़ होता है, heart attack होता है, इवन आपका हार्ट पंप एक्शन धीरे धीरे वीक हो जाता है, कार्डियोमायोपैथीज होते हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ता है। इसके अलावा डायबिटीज़ भी एग्रवेट भी होता है, डायबिटीज़ हो भी जाता है इसमें। इसके अलावा कुछ और भी मैं हार्मफुल इफ़ेक्ट्स बताऊं, ये ट्रांस फैटी एसिड्स का जो बात मैंने आपको पहले कही कि आप जो भी खाते हैं उसमें 80% पॉइजन होता है। क्यों कहा? इससे आपको ब्रेस्ट कैंसर कॉमनली होता है, कोलन कैंसर होता है, इवन यूट्राइन कैंसर्स वगैरह, वीमेन में कैंसर कॉमन होता है, खास करके मीनोपॉज के बाद जब ईस्ट्रोजन लेवल कम हो जाता है तब ये Trans Fats खाने से। तो ये जो कैंसर्स हैं बहुत जल्दी प्रोलिफरेट करते हैं जब आप ट्रांस फैटी एसिड्स लेते हैं, और ये आपके बॉडी में डिजनरेशन कॉज करते हैं। ऑक्सीडेंट्स होते हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट्स नहीं होते, और इनसे आपको इवन पैंक्रियाटिक कैंसर, इनडाइजेशन वगैरह होता है, लगातार डायरिया होता रहेगा, एसिडिटी बहुत कॉमन है। ये तली चीज़ें Trans Fat खाने से एसिडिटी होती है। एसिडिटी के बाद जब अल्सर्स होते हैं वो भी कैंसर में बदल सकते हैं। इसके अलावा नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर्स के अलावा जो हमारा मसल पावर है, मसल वीकनेस होने लग जाती है ये Trans Fats खा के, क्योंकि मसल्स को भी एक्ट करने के लिए बहुत कैलोरीज चाहिए। कैलोरिक यूटिलाइजेशन मैक्सिमम मसल्स में होता है, तो हमारे मस्कुलर डेवलपमेंट भी सफ़र करता है जब हम ज़्यादा Trans Fat लेते हैं।
तो एक तो ये हुआ जो हमारे खाने में जो मैंने बताया हम विष खाते हैं, सोच समझ के नहीं खाते, जो भी सामने आया खाए। दूसरी बहुत बड़ी चीज़ जो जिससे हमारा खाना विष बन जाता है वो है फ्रेश फूड हम नहीं खाते आजकल, हम रखा हुआ बासी खाना खाते हैं। एक तो जब आप बाज़ार से लेते हैं तो फ्रेश हो नहीं सकता, क्योंकि ये ऑर्डर्स उनके अनएक्सपेक्टेड होते हैं, तो वो हर चीज़ तैयार रखते हैं। अगर आप सेमी तैयार कंडीशन में रखते कोई भी चीज़ तो उसमें सड़न होती है, फर्मेंटेशन होता है, उससे गैसेस लिबरेट होते हैं। फ्रिज में भी जब आप खाना रख देते हैं, तरह तरह के खाने, हर खाने में से कोई ना कोई तरह का गैस एमिशन होता है जो स्पॉइल करता है खाने को, आपका डाइजेशन बिगाड़ता है, कैंसर्स भी कॉज करता है। इसके अलावा आपको एसिडिटी वगैरह बढ़ाता है और फ़ायदा करने की जगह नुकसान होता है। उसमें विटामिन कंटेंट और जो न्यूट्रिशियस कंटेंट है, एंटीऑक्सीडेंट कंटेंट है, वो सब ख़त्म हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसीलिए पका खाना तो आप कभी ना रखा हुआ खाएं या फ्रिज में खाएं, कच्चा खाना फिर भी आप रखा हुआ खा सकते हैं, लेकिन उनको भी ठीक से प्रिजर्व करके, क्योंकि जो प्लांट्स भी हैं उनका धीरे धीरे सेल डेथ होता है, वो मुरझाते हैं, वो सिकुड़ते हैं, सड़ते हैं, और अगर वो गीले होते हैं तो ह्यूमिडिटी से, हीट से उनमें सड़न पैदा होती है। सड़ा खाना कभी नहीं खाना चाहिए। आप भले देसी घी यूज़ करें खाने में, कड़वा तेल यूज़ करें, जो आप फ्रेश ऑयल ग्राइंड करें और वो लिक्विड फॉर्म में निकले, जैसे सरसों का आप तेल निकालते हैं लिक्विड फॉर्म में निकलता है, मूंगफली का तेल है लिक्विड निकलता है, तिल ऑयल है, और उसी तरह ये सोयाबीन ऑयल जो लिक्विड फॉर्म में निकलते हैं वो आपको फ़ायदा करते हैं। तो आप मूंगफली का तेल, तिल ऑयल और कड़वा तेल ये खा सकते हैं, और सोयाबीन ऑयल। बहुत ज़्यादा ये फैंसी ऑयल्स वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन जैसे तिल है, एसेंशियल ऑयल देता है, उसका लोग लड्डू भी बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, और तिल को खाने में भी डालते हैं, इवन रोटी में, नान में तिल डालते हैं, सब्जियों में डाला जाता है तिल, तो वो आपको फ़ायदा करता है। तो ये जो सोर्सेज ऑफ ऑयल्स मैंने बताया, ये आपको औषधि का काम करते हैं। जो आप अचार खाते हैं उसमें तेल डलता है, क्योंकि कच्चा तेल डलता है, फ्रेश ऑयल डलता है, ज़्यादातर कड़वा तेल डलता है या तिल ऑयल, साउथ में तिल ऑयल डलता है, गुजरात में ज़्यादा मूंगफली तेल डलता है, और जैसे यूपी है बाकी इंडिया में कड़वा तेल डाला जाता है, मस्टर्ड सरसों का तेल। तो वो कच्चा तेल खाना बहुत फ़ायदा करता है। अचार के जो मसाले होते हैं, तेल होता है, वो फ़ायदा करता है, वो क्योंकि Trans Fat नहीं बनता उसमें, वो आपको तरह तरह के एसेंशियल ऑयल्स भी देता है, और आपको आ, मसाले, जो अचार के मसाले होते हैं वो भी फ़ायदा करते हैं। हर मसाले, हर इंग्रेडिएंट का अपना अपना फ़ायदा, चाहे उसमें हल्दी है, मेथी है, जीरा है, या गरम मसाला डालते हैं, कोई कई लोग दालचीनी, लौंग, इलायची ये सब आप डालते हैं, इवन सरसों डालते हैं, सौंफ, मंगरेला जो भी डालते हैं, ये सब औषधि का काम करते हैं, ये भी ज़रूरी है। तो इस तरह का अगर आप बैलेंस खाना खाएं, पूरा खाना खाएं, तो आपको ये बहुत फ़ायदा करता है। दूसरा, अगर आपके थाली में 50% अनकुक्ड फूड हो, जिसको होल फूड कहते हैं, नेचुरल फूड कहते हैं, नेचर में जैसा आकर करे उसी फॉर्म में खाना, बिना पकाए खाना, रॉ फूड्स खाना, अगर 50% आपका थाली में अगर ये डाइट है तो आपको ये बहुत फ़ायदा करता है और ये वाकई ये असली औषधि है। जैसे अगर आप सलाद लेते हैं, लचुम्मर लेते हैं, कच्ची सब्जी, फल का रायता बनाते हैं, रायता में कोई भी चीज़ आप डालते हैं, अगर टमाटर डालते हैं, टमाटर है, प्याज है, कई लोग मूली का रायता खाते हैं, लौकी का, कद्दू का, फल का, केले का रायता, तो कोई भी आप रायता खाते हैं तो उसमें एज सच फ्रूट डालते हैं, वेजिटेबल्स डालते हैं, ये बहुत फ़ायदा करता है। चटनी भी तो रॉ फूड की चटनी बनती, आप तरह तरह की पत्तियां पीस के चटनी बनाते हैं, उसमें आम पीसते हैं, या कई लोग जैसे ओल की, जिमीकंद वगैरह की चटनी खाते हैं। साउथ में सब्जियां पीसते हैं, जैसे लौकी होती है, तरोई होती है, इस तरह के सब्जियां को भून के पीस के चटनी जैसा, तुगैल जैसा जो चावल से खाते हैं, बहुत फ़ायदा करता है। फिर आपके थाली में दही होती है, दही भी एक नेचुरल फूड है, नेचुरल प्रोडक्ट है, वो बहुत फ़ायदा करता है। तो इस तरह का जब आप खाते हैं और तरह तरह के अचार, चटनी, रायता, सलाद, लचुम्बर, तो ये आपको बहुत फ़ायदा करता है। खाने के बाद अगर एक आप फल खा लेते हैं, सलाद की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ाइए, ज़्यादा खाइए, ये फ़ायदा करता है। बाकी आपके जितनी तरह के दालें हैं, ये आपको एडिक्वेट मात्रा में प्रोटीन, और दाल में कार्बोहाइड्रेट भी होता है। चावल रोटी कम करिएगा क्योंकि वो ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट ही होता है। रोटी चावल की मात्रा कम रखें। बाकी जो भी आपकी कटोरियाँ हैं जिसमें कढ़ी, चना, छोले, मटर, राजमा, ये सब चीज़ें हैं, दही, रायता, इनकी क्वांटिटी बढ़ाइए, इनसे ज़्यादा पेट भरे। अब बच्चे इतनी जल्दी में होते हैं और सब घर के परिवार मेंबर सब काम पे जाते हैं, इतनी जल्दी में होते हैं, उनको दस मिनट में खाना चाहिए। दस मिनट में तो खाना कभी नहीं मिलेगा। दस मिनट में आपको जो खाना आता है, आप ऑर्डर करते हैं, दस मिनट में कंपटीशन लगता है कौन जल्दी लाएगा। जितनी जल्दी ला रहा है वो उतना पुराना सड़ा बासी रखा हुआ, फ्रिज में रखा हुआ, जाने कब का तैयार किया हुआ खाना है, उसको खाते ही तो आपको जी मिचलाता है, नौजिया होता है। आप बर्दाश्त करते हैं, मत बर्दाश्त करिए।
कभी भी आपका जी मिचलाए, एसिडिटी हो, जलन हो, उल्टी हो, रिगर्ज हो, वाटर ब्रश हो, मुंह में पानी आ रहा है, डायरिया हो, लूज मोशंस हो, पेट में मरोड़ हो, क्रैम्प्स है, डिस्कम्फर्ट है, वीकनेस आती है, मालूम कभी भी पेट में जरा भी तकलीफ होगी, इतनी कमजोरी आएगी आपका काम करने का मन नहीं करेगा। मत बर्दाश्त करिए, सोचिए मैंने क्या खाया, मैं दोबारा नहीं खाऊंगा, ऐसा प्रण करिए, मैं ये खाना दोबारा नहीं खाऊंगा, इस तरह का मुझे रेडीमेड फूड, इतनी भी जल्दी क्या है खाने के लिए कि आपको रेडीमेड बिना जाने केमिकल पॉइजन खाना है। खाना है तो खाइए औषधि, पॉइजन मत खाइए। क्या फ़ायदा जहर खा के, नुकसान ही होगा। शरीर का एक एक हिस्सा करके मरता जाता है, उम्र भी आपकी कम हो जाती है और धीरे धीरे आपका आपकी सेहत कभी ठीक नहीं रहेगी। आपका मैन आवर्स, मैन एनर्जी और आपका मैन पावर वेस्ट होता है। तो ऐसा काम ना करिए। खाना है तो औषधि खाइए, विष मत खाइए। तो ध्यान रखिएगा, अब अगली बार खाते वक्त मुंह में क्या डाल रहे हैं, फ़ायदे की चीज़ है या नुकसान की चीज़, तो इसको याद रखिएगा। यह वीडियो बार बार देखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। कोई आपके कमेंट्स हों तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए, कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, इन फ़ोन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। और इस तरह की आपको कोई भी बीमारी है, हार्ट से रिलेटेड या ये लाइफस्टाइल से रिलेटेड बीमारियां, तो आप वीडियो Consultation कर सकते हैं दिए गए नंबर पे। वीडियो Consultation से आप हमसे जैसे आमने सामने बात होती है ऐसे बात होगी। मैं आपकी प्रॉब्लम समझूंगी, आपके जांचें करवाऊंगी, आपकी जांच की रिपोर्ट्स देखूंगी, रिव्यू करूंगी, आपको एक प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन भी दूंगी। तो आप अपने शहर में, अपने घर में बैठे आप इलाज करा सकते हैं हमसे। और आगे कोई भी आपको ज़रूरत हो तो बताइएगा। धन्यवाद।